हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेन गृह विज्ञान, जिसका कोड 216 है। अब जो भी स्टूडेंट अपने एग्ज़ाम अप्रैल 2024 या फिर अक्टूबर 2024 सेशन में अपने एग्ज़ाम देने वाले हैं तो ये असाइनमेंट्स उन स्टूडेंट्स के लिए है। अब काफ़ी बार स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैम हमें अपने असाइनमेंट सबमिट करवाने क्यों ज़रूरी होते हैं। ठीक है, ये आपके मार्क्स को इंक्रीज़ करने में काफ़ी हेल्प करती है। अब जैसे कि गृह विज्ञान का जो क्वेश्चन पेपर होता है वो 85 मार्क्स का होता है, ठीक है, जिसका 20 परसेंट जो मार्क्स है आपके TMA का होता है, ठीक है, जो कि ऐड होते हैं। अगर 85 का 20 परसेंट निकाले तो 17 मार्क्स अप्रॉक्स रहते हैं, ठीक है। और इसका जो है 85 का जो मार्क्स है ये आपके 68 में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इसका जो प्रैक्टिकल होता है वो आपके 15 मार्क्स का होता है। थ्योरी एंड प्रैक्टिकल मिलाकर के आपके मार्क्स जो है ऐड होते हैं। तो 33 परसेंट आपको लाना होता है सेपरेटली, थ्योरी में भी प्रैक्टिकल में भी। I hope you understand that. मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करती जा रही हूँ, आप लोग देख देख कर अपने असाइनमेंट्स जो हैं अच्छे तरीके से बना सकते हैं। और बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि मैम हमें अपने असाइनमेंट किस तरीके की फ़ाइल में बनाने चाहिए, तो आप लोगों को ए फोर साइज़ के प्रैक्टिकल पेजेस में आप लोगों को अपने असाइनमेंट्स को बनाने चाहिए। यहाँ पे टोटली सिक्स क्वेश्चंस दिए जाते हैं, जो कि मैं इस वीडियो में फुली सॉल्व दूंगी, ताकि आप लोग अपने असाइनमेंट जो है अच्छे तरीके से कंप्लीट कर पाओ। अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें। ऐसी ही और भी वीडियोस हमारे चैनल पे आप लोगों को मिलती रहेगी। Solved TMA, solved practical, exam times में आप लोगों को नोट्स भी अवेलेबल होंगे, तो चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे वीडियोस जब भी अपलोडेड हो तो आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए और आप लोग अपनी स्टडी प्रिपरेशन जो है अच्छे तरीके से कंप्लीट कर पाओ। और दूसरे बच्चों के साथ भी ज़रूर से हमारा चैनल शेयर किया करें ताकि वो भी हमारी वीडियोस से हेल्प ले पाएँ। अब क्वेश्चन जो है आप लोगों को हमेशा ब्लैक पेन से लिखना है, आंसर जो है आप लोगों को हमेशा ब्लू पेन से लिखना होता है, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं लिख रहे हैं तो पूरा ब्लू से लिख दिया और लिख रहे हैं तो पूरा ब्लैक से ही लिख दिया, तो ऐसी गलती अगर आप लोग कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ही लॉस है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे ये पोर्शन जो है हम लोगों ने बोल्ड करके लिखा है, ठीक है, यहाँ पे भी सेम, यहाँ पे भी, तो इसको आप लोग हमेशा ब्लैक पेन से लिखना है आप लोगों को, ठीक है। और बाकी पोर्शन जो ये है इसे आप लोग ब्लू पेन से लिखेंगे, ठीक है।
अब आप लोगों को सबमिट किस तरीके से करना होता है, तो सबमिट आप लोगों को front Page के साथ आप लोगों को प्रॉपर वे में करना होता है, ठीक है, जिसमें आप लोगों को enrolment number, name, class, medium, study centre name, A I code को आप जो है, बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं तो स्टडी सेंटर नेम लिखना होता है ए आई कोड नेम वगैरह में, ठीक है, जो कि आप लोगों के I card के नीचे दिया जाता है, वहाँ से आप लोग देख करके वो लिख देना। और भी अगर आप लोगों को TMA चाहिए तो TMA की प्लेलिस्ट जो है हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, वहाँ से देख करके आप लोग अपने असाइनमेंट्स को अच्छी तरीके से बना पाएंगे। अगर वहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स जो है अपलोडेड हैं तो अच्छी बात है, देख करके बना लें। अगर नहीं है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग हमें बता सकते हैं। उस सब्जेक्ट के TMA भी हम लोग बहुत जल्द से जल्द आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे, जिससे कि आप लोग अपने असाइनमेंट टाइमली कंप्लीट कर पाओगे और आप लोग अच्छे Marks भी ला पाओगे। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मतलब हमारी वीडियो से देख करके TMA बनाने में दिक्कत महसूस करते हैं, तो वो लोग Solved TMA की पीडीएफ लेकर भी अपने असाइनमेंट्स को बना सकते हैं। अगर आप लोग लिखना नहीं चाहते, किसी की जॉब रहती है जिसकी वजह से वो लोग साथ में स्टडी भी कर रहे हैं लेकिन टाइम नहीं मिल पाता, तो वो लोग सबमिट नहीं कर पाते हैं, तो आप लोग हमारे Handwritten TMA वगैरह की सर्विसेज में भी ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पे टीचर्स के साथ आप लोग कांटेक्ट करके अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करवा पाएंगे। और अगर आप लोगों को किसी भी तरीके का डाउट रहता है TMA वगैरह को लेकर के, तो टीचर्स आपके डाउट्स को भी क्लियर कर देंगे और आपके जो TMA हैं किस तरीके से हमारे टीचर्स ने सबमिट करवाए हैं वो भी आप लोग अपने पोर्टल पे देख पाएंगे। I hope आप लोगों के लिए हमारी जो वीडियोस होती हैं काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं। अगर रहती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी ही और भी वीडियोस आप लोगों को मिलती रहेगी हमारे चैनल पे। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है ये प्रोजेक्ट बेस्ड क्वेश्चन होता है, ठीक है, जो कि आपको आपकी बुक से भी नहीं मिलते, जिस वजह से हम लोग आप लोगों को वीडियोस, पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवा देते हैं सॉल्व, ताकि आप लोग अपने असाइनमेंट्स जो है अच्छे तरीके से कंप्लीट कर पाओ। अब काफ़ी बार जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो क्वेश्चन और आंसर जो है थोड़ा बड़े होने के कारण स्टूडेंट्स इसे शॉर्टकट तरीके से लिख करके अपलोड करते हैं, तो इस तरीके की गलती अगर आप लोग कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आपके Marks बिल्कुल भी नहीं आएंगे। और अगर आप लोग नहीं लिख पाते हैं तो हमारे टीचर्स से कांटेक्ट करके Handwritten TMA भी ले सकते हैं, जिसमें आपको बहुत अच्छे Marks मिलते हैं, ठीक है। सभी असाइनमेंट्स जो है NIOS expert teachers द्वारा आप लोगों के लिए रेडी करवाए जाते हैं ताकि आपके जो Marks हैं काफ़ी बेहतर आएँ।
और अगर आप लोग चाहते हो कि सॉल्ट TMA की PDF, Handwritten TMA वगैरह हमें मिल जाए तो आप लोग नॉमिनल चार्जेस पे करके हमारे टीचर्स से कांटेक्ट करके ले सकते हैं। Contact number आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अगर आप लोग और भी अपडेट्स चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल, WhatsApp चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, वहाँ से ज्वाइन हो जाएं। वहाँ पे भी आप लोगों के लिए काफ़ी सारी अपडेट्स टाइम टू टाइम दे दी जाती है, जिससे कि आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। अब जो भी student solved TMA, Handwritten TMA या फिर हमारे सर्विसेज पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लोग टीचर्स से कांटेक्ट करके ज्वाइन हो सकते हैं। Contact number 8250129920, ये H.K. Nios Information के नाम से ज़रूर सेव कर लें। अगर इन फ्यूचर भी आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी तो आप लोग टीचर्स से कांटेक्ट कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल, WhatsApp चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Solved TMA की प्लेलिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। I hope आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रहती है, तो अगर ज़रूर से दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर किया करें, खुद भी सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप लोगों का ही इसमें बेनिफिट है, ठीक है।